कि आपकी फ्रेंचाइजी लोग क्यों ले और बाकियों से आप कैसे अलग हैं। बेहतरीन लग रहा है ये। अगर इस प्रोडक्ट को अगर मैं मार्केट से खरीदूं तो कोई नहीं दे सकता इसको 99 में। इसके अंदर देखिए कितने हैं, दो दो चार छः है, छः
छः गिलास हमारे पास से आपको 85 में मिलेगा और 99 में सेल कर देना है।
जी।
नाम में आ गया, रेट सेम हो गया, 80 ही रह गया, लेकिन अलग अलग ब्रांड हो गया।
अच्छा, ब्रांड अलग अलग हो गया, ठीक है
जी, इस तरीका से ये स्नैक्स है, ये 85 का है, इसमें चार पीस स्नैक्स मिलेंगे, इस तरीका का चार कटोरी रहेंगे एयर टाइट के साथ।
जी। अच्छा अच्छा, ठीक है।
ये टी टाइम है, इसके अंदर जो है आपको मग्गे मिलेंगे चार।
अच्छा, ठीक है।
ये पहला बार हमारे पास आपको 99 में चार मिलेंगे, बाकी जितने जगह आप देख रहे होंगे दो पीस 99 में मिलेगा।
अच्छा, हाँ, ये ये है मतलब काफ़ी मतलब देखने के बाद हैवी क्वांटिटी भी है, क्वालिटी भी इसका काफ़ी मतलब बेहतरीन है
बिल्कुल हाँ, और ये हमारे पास से आपको 80 में मिलेगा, 99 में इसको भी सेल करना है।
जी।
प्राइस का ऐसा है कि जैसे अभी हम जो बोल रहे हैं, कुछ प्राइस ऊपर नीचे होते रहते हैं, दो चार दिन में ऊपर नीचे होते रहते हैं, मतलब लेकिन ऐसा नहीं है कि जो हम बोल रहे हैं उसमें बहुत अंतर आएगा।
हम्म। जी। जी।
दस पैसे बीस पैसे का अंतर आता है, मतलब आपके लिए पचास पैसे का अंतर दिखेगा।
हाँ हाँ।
वो अलग अलग, ऐसा भी नहीं है कि हर प्रोडक्ट में बढ़ेगा ही, बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे भी हैं जिसमें घटा है हमारा रेट, उसमें भी अभी हम आपको दिखाएंगे।
अच्छा, घटेगा। अच्छा
ये हमारे पास चाय का सेट है, ये आपको जो है सेवेंटी फाइव में मिल जाएगा।
जी। हम्म।
इसी का सेम जैसे यो यो फाइन चाइना, दोनों एक ही चीज़ है लेकिन अलग अलग ब्रांड से है।
हाँ, अलग अलग ब्रांड।
तो इस तरीका से हमारे पास जो कैटेगरिया वाइज देखा जाए तो
इस रेट किस इसका कितना है?
रेट दोनों का सब ये सेवेंटी फाइव ही है जी।
सेवेंटी फाइव है, ठीक है।
ये तो हम लोग पहले भी पहले पिछले बार भी देखे हैं, तो हम लोग नया नया जो प्रोडक्ट ऐड हुआ है वही देखने का कोशिश करते हैं।
जी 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 बिल्कुल।
ये अभी जैसे गर्मी वगैरह जो आ रहा है उसके लिए ये प्रोडक्ट है, जूस वगैरह शरबत वगैरह के लिए, ये आपको सेवेंटी फाइव का मिल जाएगा।
हाँ हाँ, जूस और शरबत के लिए जी। देखिए गाइस, ये मैं दिखाना चाहूँगा, मुझे भी काफ़ी बेहतरीन लग रहा है ये। अगर इस प्रोडक्ट को अगर मैं मार्केट से खरीदूं तो कोई नहीं दे सकता इसको 99 में। इसके अंदर देखिए कितने हैं, दो दो चार छः है, छः ग्लास एक मग, और काफ़ी खूबसूरत है, ट्रांसपेरेंट है, बहुत अच्छा मतलब लुक में है ये चीज़।
छः गिलास एक मग।
तो और दिखाइए कि और क्या है आपके पास।
ये नया अभी ऐड हुआ है, पर्क है, ये ये भी जो है आपको अस्सी रुपये में मिल जाएंगे, छः पीस कटोरी है, ठीक है।
अच्छा, ये कितने का है? अच्छा जी, ठीक है।
इस तरीका से ये भी अभी हमारा नया ऐड हुआ है।
अच्छा,
ये पिछले बार ये सब प्रोडक्ट जो है आपको ए, हमारे पास नहीं था।
ये कितने का है?
ये एटी फाइव का है जी।
85 का। गाइस देखिए, ये भी एक यूनिक प्रोडक्ट दिख रहा है मुझे, काफ़ी मार्केट से अलग, जिसके अंदर की स्नैक्स भी हो सकता है और कुछ भी उसमें यूज़ कर सकते हैं।
जी।
तो और देखते हैं कुछ प्रोडक्ट।
अब ये जैसे ये पिछले बार भी हम लोग देख रहे थे, इसमें अलग अलग डिजाइन वगैरह आया है, हैप्पी मोमेंट है, ये पिछले बार भी हम लोग के पास था।
जी।
तो हम लोग मैं पुराने प्रोडक्ट तो चूंकि आप लोग देखे हुए ही है।
हाँ हाँ, नहीं नहीं देखना चाहेंगे क्योंकि इतना वीडियो बड़ा हो जाएगा और इतने प्रोडक्ट हैं कि प्रोडक्ट तो पूरे दिखा नहीं सकते हैं।
बिल्कुल हाँ,
तो इसके अलावा और भी कोई प्रोडक्ट है जो नया ऐड हुआ है अभी?
नया तो अभी बहुत सर बहुत ऐड हुआ है, जैसे ये सब रैक पे ये भी आपका अभी हमारा नया ही ऐड हुआ है, ठीक है।
हाँ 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 हाँ।
ये भी आपको जो है एटी फाइव में मिल जाएगा और 99 में सेल करना है, ठीक है।
अच्छा ठीक है, तो मैं चाहूँगा कि वीडियो को बड़ा ना करते हुए मैं यही यही पूछना चाहूँगा, एक अक्सर मेरा ये क्वेश्चन होता है जिसके बाद हम जाते हैं, जिससे बिजनेस की बात करते हैं, कि आपकी फ्रेंचाइजी लोग क्यों लें और बाकियों से आप कैसे अलग हैं?
देखिए, पहला चीज़ ये है कि जैसे फ्रेंचाइजी, तो फ्रेंचाइजी में है वो क्या रहा है कि लोग कह रहे हैं कि हमारे पास डेढ़ लाख, दो लाख, तीन लाख, ये हमारा भी खुद का ही है।
जी। हम्म।
जैसे हम लोग पैकेज बनाए हुए हैं डेढ़ लाख का, अढ़ाई लाख का और तीन लाख का, ठीक है, ये पाँच लाख तक का पैकेज है हमारा।
जी।
तो पैकेज तो है, चूँकि अगर आप उस बजट में आ रहे हैं तो ठीक है। अगर मान के चलिए किसी किसी के साथ होता है, जैसे दो तीन फ्रेंचाइजी अभी हमारे साथ ऐसा हुआ, जो फ्रेंचाइजी बुक होने के बाद ग्यारह हज़ार देने के बाद, और उनका पैकेज भी था कि हम डेढ़ लाख वाला लेंगे, लेकिन जिस दिन माल डिलीवर करने का बात आया, जब वो हमारे पास बिलिंग के लिए आए, उस समय किसी के पास दस हज़ार कम रहा है, किसी के पास बीस हज़ार कम रहा है।
हम्म। जी। जी।
कोई ऐसे भी एक दो लोग मिले, जैसे हम बताएंगे उनमें किन कौन लोग मिले, आप उनसे भी बात कर सकते हैं।
जी।
तो उन लोग का था कि भाई हम स्टार्टिंग में तो करना चाहते थे, लेकिन अभी घर से अलाउ नहीं हो रहा है, लेकिन मेरे मन में है हम करना चाहते हैं, मेरा बजट कम गया है, तो हम लोग उन लोगों को भी सहयोग कर रहे हैं।
जी।
ऐसा नहीं है कि आपके पास डेढ़ लाख नहीं है तो ठीक है आप मत लीजिए फ्रेंचाइजी, भाई आप स्टार्ट कीजिए हमसे पचास हज़ार ही दे करके, साठ हज़ार ही दे करके, आपका जब सेल होगा तो आप ऑटोमेटिक हमारे पास आइएगा।
जी।
आज हम आपको ठीक है कह दें कि नहीं हम नहीं देंगे, अगर आपके अंदर उत्साह होगा तो आप कहीं ना कहीं से तो इंतजाम कर लीजिएगा, लेकिन बाद में उसका दिक्कत ये आएगा कि जब उसके, उसके हिसाब से बिक्री नहीं होगा या सेल नहीं होगा तो आपके अंदर एक निराशा पैदा होगा और वो मेरा फ्रेंचाइजी बंद हो जाएगा।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी।
अगर हम उसको कम बजट में काम करते हैं तो उसके अंदर उत्साह रहेगा।
जी।
उत्साह ये कि भाई हमने पचास हज़ार से आज काम चालू किया है और पचास हज़ार में हम पर डे जो है दो हज़ार तीन हज़ार रुपया कमा रहे हैं, तो हम क्यों ना इसको डेढ़ लाख दो लाख चार लाख के ओर ले, ले जाएं।
जी।
तो हम लोग ये नहीं कोशिश कर रहे हैं कि चार लाख पहले स्टार्ट कर दें और चार लाख से स्टार्ट करके नीचे की ओर उसको लिया है, क्योंकि चार लाख जो लगाएगा वो कहीं ना कहीं से मार्केट से ये करके लगा रहा है, तो उसको उस हिसाब से उसका एक्सपेंस भी बढ़ जाएगा और सारा खर्च भी बढ़ जाएगा।
जी। जी।
अगर वो पूरा नहीं हो रहा है तो उसके अंदर कहीं ना कहीं अविश्वास आएगा।
जी।
और अगर पचास हज़ार लगा के लगा रहा है तो ये देखा गया है कि छोटे लोग ज़्यादा मेहनती करेंगे।
जी।
अगर जो पचास हज़ार लगा रहे हैं उनको अगर मान के चलिए डेली का दो हज़ार आ रहा है तो उनको उनके अंदर एक उत्साह आएगा कि क्यों ना हम एक लाख लगाएं और चार हज़ार कमाएं।
जी, जी, जी।
तो इस तरीका से हम लोग ये भी कोशिश कर रहे हैं कि अगर आपके पास बजट कम है तो हम उसमें भी देने के लिए तैयार हैं।
तो गाइस यहाँ तक आपको देखिए बताया गया है कि ग्यारह हज़ार रुपये टोटली फ्रेंचाइजी फ़ी है। उसके बाद अगर आपके पास कुछ पैसा कम भी पड़ता है तो आप बिजनेस स्टार्ट कर देंगे, पूरा सपोर्ट रहेगा मधुप जी का और काफ़ी कोऑपरेटिव है, जैसा मैं देख रहा हूँ इनसे मैं मिलने के बाद काफ़ी कोऑपरेटिव है, आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली इनकी फ्रेंचाइजी लेने के बाद, क्योंकि इनका यही कहना है कि ये फ्रेंचाइजी उनकी नहीं है, फ्रेंचाइजी मेरी है। उनका फ्रेंचाइजी बंद होने का मतलब ये है कि फ्रेंचाइजर का जो एरिया है वो भी उसका भी डेवलपमेंट घट रहा है। ये बहुत अच्छी चीज़ लगी यहाँ पे। एक चीज़ आप और बोल रहे थे पिछले बार कि आपका वेबसाइट आने वाला है, सारा कुछ सिस्टम पे रहेगा, ऑटोमेटिक रहेगा, उसका क्या हुआ?
बिल्कुल, वो जैसा हमने पिछले बार भी बोला है कि मार्च लास्ट तक आ जाएगा, तो अभी एक हफ्ते के अंदर में हमारा आ जाएगा।
जी। जी।
अगर उसका कुछ आप अपने कस्टमर को दिखाना चाहते हैं तो अभी कुछ स्क्रीनशॉट वगैरह है हमारे पास, जो पहले काम चल रहा है उतना तक हम कुछ कुछ चीज़ों आपको मोबाइल पे दिखला सकते हैं।
हाँ। जी। ठीक है, तो गाइस यहाँ पे थोड़ा सा हम उस वेबसाइट के बारे में भी बात करेंगे, जिक्र करेंगे। और मुझे लग रहा है जो मैं देख रहा हूँ अमूमन जितने भी 99 के स्टोर्स हैं वेबसाइट के थ्रू अभी कोई नहीं चल रहा है, मैनुअली वर्क हो रहा है। और आपको पता होना चाहिए कि डाटा जो है कभी झूठ नहीं बोलेगा, बेटा चाहे झूठ बोल सकता है। तो इस चीज़ के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट वही चीज़ है कि आपने क्या लिया, कितना लिया, कितना क्वांटिटी गया, कौन सा प्रोडक्ट लिया, ये पूरा डिटेल में आप अपने उनके वेबसाइट पे देख देख पाएंगे। ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। चारों तरफ से मैंने जो बात किया उससे मुझे लग रहा है कि इस फ्रेंचाइजी को लेने के बाद आप इजी वे में सक्सेस हो पाएंगे। और सक्सेस नहीं होते हैं तो आपने कोई पैसा यहाँ पे एक्स्ट्रा नहीं दिया, सिर्फ और सिर्फ आपको ग्यारह हज़ार रुपये लगे हैं यहाँ पे। इसके अलावा आपने कोई इनको एक्स्ट्रा पैसा नहीं दिया। कोई भी प्रोडक्ट जो इनके पास है, ना कोई इनका एक्सपायरी है, ना कोई सड़ने वाला है, ना कोई गलने वाला है, किसी तरह की आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। एक चीज़ और भी पूछना चाहूँगा कि एक बात बताइए कि कुछ नए लोग आए आपके साथ जो फ्रेंचाइजी ना लें, तो क्या उनको माल आप डिलीवर करेंगे?
हाँ, अगर वो मतलब स्टोर नहीं होना चाहिए, 99 का स्टोर अगर हो, चाहे हमारा नहीं किसी और का फ्रेंचाइजी है या बहुत सारे ऐसे बिहार में या बाहर के लोग ऐसे हैं जो आज के डेट में मान के चलिए स्टार्टिंग में उनको नहीं पता चल पाया कि बिहार में इस टाइप का कोई दे रहा है, तो वो यहाँ से भाग के राजस्थान, दिल्ली या कहीं भी अदर जगह चले जाते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। जी।
तो स्टार्टिंग में तो उनको वहाँ 3 लाख 4 लाख का पैकेज वो लेकर के आ जाते हैं।
जी।
नेक्स्ट बार में क्या होता है, अब उनका मान के चलिए कोई एक प्रोडक्ट कम गया, तो जब उनसे मांगा जाता है तो वो देने के लिए तैयार नहीं है। तो वैसे बहुत सारे लोग जो हैं चाहते हैं कि हमारे लोकल में कोई, अब चूंकि बाहर में माल नहीं मिल रहा है तो लोकल में सर्च करना चालू करते हैं, तो वैसे कस्टमर को हम लोग माल दे रहे हैं जो किसी न किसी का फ्रेंड, लेकिन वो 99 स्टोर होना चाहिए, न कि कोई स्टोर हो, कोई दुकान वाला हो।
जी। अच्छा।
दुकान वाले में दिक्कत क्या आएगा और 99 में दिक्कत क्या नहीं आएगा जो बताते हैं। दुकान में क्या होगा कि हमारे यहाँ से मान के चलिए, सपोज मानिए ये हम दे दिए और ये प्रोडक्ट अस्सी रुपये में ले गया, अब वो इसको डेढ़ सौ दो सौ करके बेचेगा, लेकिन 99 में हमारा रहे या किसी और का रहे, बेचना तो उसको 99 में ही है।
हम्म। जी। जी। हाँ, बेचेगा।
तो हम लोग 99 जो स्टोर है जो पहले से किसी न किसी का है उसको दे रहे हैं, लेकिन एक चीज़ का अंतर आएगा यहाँ पे, हमारे फ्रेंचाइजी और बाहर फ्रेंचाइजी जो दूसरे के हैं उनमें रेट में लगभग 2 से 3% का अंतर आएगा।
हम्म। जी। जी।
कुछ कुछ प्रोडक्ट पे 5% का भी अंतर देखा जा सकता है, ठीक है वो।
अच्छा।
लेकिन ऐसा भी नहीं होगा कि मार्केट से आपको ज़्यादा मिलेगा, वो हमारे junior mall के रेट से आपको ज़्यादा मिलेगा, लेकिन वो मार्केट का जो रेट है उसी रेट में मिलेगा।
अच्छा। जी। अच्छा।
क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं कि जो हमारा मार्जिन आ रहा है, जो हमारे पास खरीदारी आ रहा है, उसमें भी हम लोग अभी स्टार्टिंग में अपने junior mall के लिए 3-4% कम करके अपने प्रॉफिट में से 3-4% हम लोग junior mall के फ्रेंचाइजी वाले को दे रहे हैं, तो वो आप में कट नहीं करेंगे।
जी। जी। जी।
क्योंकि वो इसलिए हम लोग junior mall को दे रहे हैं, दो रीजन है कि वो हमारे पीछे ग्यारह हज़ार रुपये लगाया, हम पे विश्वास किया, क्योंकि वो भी तो चाहे तो बाहर जा सकता है, लेकिन उन्होंने हम पे विश्वास किया।
अच्छा अच्छा। जी। जी। हाँ।
तो हम ऐसा देख रहे हैं कि उनको जितना हम मार्जिन देंगे उतना ज़्यादा हमारा आउटलेट चलेगा।
जी। अच्छा, तो गाइस यहाँ तक मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी और कंपनी का, किसी और 99 का मॉल का मतलब फ्रेंचाइजी लिए हुए हैं, वहाँ से किसी तरह की दिक्कत आ रही है तो इनके साथ जुड़ के इनके सामान का, इनके प्रोडक्ट को अपने स्टोर में ले सकते हैं। शायद 2-3-4% का मार्जिन में डिफरेंस होगा। अगर आपको लगता है कि इनके साथ हम शिफ्ट हो सकते हैं, इनके साथ हम बिजनेस कर सकते हैं, इनका प्रोडक्ट, इनका व्यवहार, इनका बिहेवियर, इनका रिलेशन आपके साथ बहुत अच्छा लगा, तो सिर्फ ग्यारह हज़ार रुपये दे के junior mall जो है उसके अंदर आप शिफ्ट हो सकते हैं। और ये भी एक अच्छा अपॉर्चुनिटी हो सकता है अगर आप परेशान हैं तो। अगर परेशान नहीं है तो जैसा आप काम कर रहे हैं उसी तरह से करते रहिए। किस किस प्रोडक्ट में आपका रेट कम हुआ है, जो आप जैसा कि आप बता रहे थे कुछ प्रोडक्ट में आप रेट भी कम किए हैं, तो कौन कौन सा प्रोडक्ट है?
बिल्कुल, जैसे प्लास्टिक वगैरह में एक दो आइटम जो है अभी हमारा रेट कमा है।
हाँ। जी।
जैसे हम लोग ये सिमरन बोतल है, ये अभी तक हम लोग 85 में दे रहे थे कस्टमर को, अभी ये अपने 99 स्टोर को, अब ये जो से 75 में मात्र जाएगा।
हाँ। अच्छा, मतलब अपने अपने 99 स्टोर को। जी। अच्छा।
और ऐसा इसलिए हो पा रहा है क्योंकि अभी स्टार्टिंग में जब हम लोग के पास फ्रेंचाइजी कम था, हम लोग का परचेजिंग कम क्वांटिटी में हो रहा था, तो अभी क्या है, जिस तरीक़ा से हमारा फ्रेंचाइजी बढ़ रहा है उस हिसाब से हम लोग का परचेजिंग बढ़ रहा है।
हाँ। हम्म। हम्म। जी।
तो जैसे जैसे हमारा परचेजिंग बढ़ रहा है तो रेट में कमी आते जा रहा है।
अच्छा। हम्म।
ये देखा जाए तो हम पचासी में बेच रहे थे तब भी हमारा कस्टमर लेकर के जा रहा था और उसमें भी वो खुश था, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सेल होता है।
जी। जी। अच्छा।
लेकिन हमने ये देखा कि जब तक जब हमारा परचेजिंग कम गया तो हम अपने कस्टमर को बेनिफिट दें।
हम्म। जी।
अगर कस्टमर को आज हम ज़्यादा बेनिफिट देंगे, रिटेल काउंटर अगर हमारा खुश रहेगा तभी हम खुश रह सकते हैं।
हम्म। जी, जी, बिल्कुल।
क्योंकि आप कितना भी पूंजी लगा लीजिए, कुछ भी लगा लीजिए, अगर आपका रिटेलर सेल नहीं कर पा रहा है, उसके काउंटर से सेल नहीं हो रहा है, तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
इसको लेकर के हमने इसका भी रेट कम किया। आने वाले दिनों में जैसे जैसे हमारा फ्रेंचाइजी बढ़ेगा और जो हमारा रेट जैसे जैसे कम जा रहा है, जैसे बहुत सारा में अभी क्या हुआ है बर्तन वगैरह में जो अभी आप हम देख रहे थे, तो पिछले बार जो आप बर्तन का देख रहे थे वो अलग था, अभी इस बार हम लोग का डायरेक्ट सब कंपनी से टाई अप हो गया है जो उसको बना रहा है।
जी। अच्छा।
अभी जैसे क्रॉकरी में भी जितना भी आप मेरे पास आइटम देख रहे हैं, ये टोटल ए टू जेड अब जो हो गया मैन्युफैक्चरर का हो गया।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
आपका अभी जो अपना बर्तन में देख रहे हैं वो सारा मैन्युफैक्चरर से हो गया। अभी प्लास्टिक में ऐसा हम लोग अभी पूरा तरह से नहीं कर पाए हैं, ये भी हमारा कोशिश जारी है।
अच्छा।
जैसे जैसे अभी बहुत सारे कंपनियों से बात चल, अभी क्या है कंपनी आने के बाद भी हम लोग कुछ पहला प्रोडक्ट जब ले रहे हैं तो क्वांटिटी कम होने की वजह से रेट इधर उधर हो रहा है। क्योंकि पहला बार अगर मान के चलिए आप मैन्युफैक्चरर ही हैं, तो जब तक हम आपका प्रोडक्ट न मंगा लें, जब तक आपका क्वालिटी नहीं देख लें, हम आप पे कैसे विश्वास करें।
हाँ। बिल्कुल।
इसको लेकर के अभी फर्स्ट बार में थोड़ा क्वांटिटी कम रहता है, इस कारण से भी रेट में अंतर आ सकता है। लेकिन जैसे जैसे हमारे पास रेट डाउन होंगे वैसे वैसे हम कस्टमर को बिना बोले हुए कस्टमर को उसका बेनिफिट देंगे।
हम्म। अच्छा, तो गाइस देखिए यहाँ तक इन्होंने बहुत अच्छी बात बताया कि जैसे जैसे इनको इनकी क्वांटिटी बढ़ेगी, यानी कि इनके फ्रेंचाइजी बढ़ेंगे, फ्रेंचाइजी बढ़ेगा तो इनकी परचेसिंग पावर बढ़ेगी, परचेसिंग पावर बढ़ेगा तो इनको सस्ता मिलेगा, तो आपको भी सस्ता मिलेगा। इनकी फ्रेंचाइजी लेने का प्लस पॉइंट ये बहुत मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है कि कई चीज़ों में इन्होंने बताया है कि हम रेट घटाएंगे, अगर मुझे हमें सस्ता मिलेगा तो हम सस्ता देंगे। और डे बाय डे ये भी अपना कोलेबोरेशन कर रहे हैं बाकी कंपनीज के साथ, और जैसे जैसे कोलेबोरेशन होता जाएगा रेट घटता जाएगा, इनको बेनिफिट मिलेगा तो आपको भी बेनिफिट मिलेगा। इनकी फ्रेंचाइजी लेके आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, अच्छा खासा अर्न कर सकते हैं। अर्निंग के साथ साथ यहाँ पे काफ़ी जानकारी के लिए मैं आपको बताया कि यहाँ पे इनकी वेबसाइट है, सब कुछ ये ऑटोमेटिक ऑटो मोड पे लाने की कोशिश कर रहे हैं। आपको यहाँ से जुड़ के अच्छा खासा बेनिफिट मिल सकता है। और उम्मीद करता हूँ गाइस इस वीडियो में मैंने सब कुछ आपको डिटेल में बताया है। और अगर आप चाहते हैं इस वीडियो को एक और पार्ट को देखना तो वो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। और वीडियो अगर पसंद आ रहा है और देख रहे हैं हमारे फेसबुक पे तो करिएगा पेज को फॉलो, और देख रहे हैं यूट्यूब पे तो करिएगा चैनल को सब्सक्राइब। गाइस
आइए हम आपको दो यूनिक प्रोडक्ट दिखाते हैं जो मार्केट में नया तो नहीं कह सकते हैं लेकिन यूनिक है।
जी। अच्छा।
जैसे जो लोग जिम वगैरह जाते हैं उनके लिए जिम सेकर, ठीक है।
जी। अच्छा।
इस ये बोतल का जो कीमत है मार्केट में अढ़ाई सौ तीन सौ अलग अलग क्वालिटी पे अलग अलग रेट रहता है। जैसे ये भी हमारा जो प्रोडक्ट है 199 का आप प्रिंट देख सकते हैं, लेकिन ये हमारे पास से आपको 85 में मिलेगा और 99 में सेल कर देना है।
जी। जी। जी।
इसी तरीका से एक स्मार्ट टिफिन आपको हम दिखलाते हैं। ये जो है ये टिफिन बॉक्स है और स्मार्ट है एक तरह से।
जी।
ये इसके अंदर एक खाना ये रहा, दूसरा अपना ये है, तीसरा जो है ये इस तरीका से खुल जाएगा और चौथा जो है ये अपना इस तरीका से खुल जाएगा।
हाँ। जी।
और ये पार्ट वाइज में और बच्चों के लिए स्मार्ट है इसलिए उसको ले जाने में भी ये लगेगा।
मतलब बच्चों के बिल्कुल।
और ये भी जो है आपको 85 में मिलेगा और 99 में सेल कर देना है। प्लास्टिक में ये सब देखते हैं, बाकी और कुछ आइटम जैसा कि पहले बात हुआ है कि कुछ नया जो आइटम ऐड हुआ है वो दिखलाने का, तो आइए उस साइड हम लोग चलते हैं।
हाँ।
पर्स, हैंड पर्स वगैरह है, ये भी आपको 99 में सेल करना है।
जी।
ये आपको इसमें तीन चार कैटेगरी है, चूँकि अलग अलग बता पाना आपका वीडियो लंबा हो रहा है।
हाँ।
ये 80 का है और इसी तरीका से इसमें हैंड पर्स में ही आपको 75 का भी मिलेगा, 60 का भी मिलेगा और 85 तक मिलेगा।
अच्छा। जी।
इस हाँ इस तरीका से ये सब पर्स वगैरह जो है 149 का रेंज का है, 115 120 के रेंज में आपको मिल जाएगा, 149 में सेल करना है।
85 तक। अच्छा।
इसी तरीका से ये चप्पल वगैरह अभी नया ऐड हुआ है हमारा, जैसे ये चप्पल आप जो देख रहे हैं ये सत्तर रुपये में आपको मिलेगा, 99 में सेल कर देना है।
अच्छा, अच्छा। हाँ। अच्छा। ठीक है।
ये बच्चों का जूता वगैरह है, ये 75 में आपको मिलेगा और 99 में सेल कर देना है।
हम्म।
इसी तरीका से ये चप्पल वगैरह लेडीज़ लोग के लिए है, 99 में आपको सेल करना है।
हम्म।
इस तरीका से आप देख सकते हैं कि चप्पल में बहुत सारा वैरायटी है, अभी हम लोग सैंडल वगैरह ये सब ऐड किए हैं।
ये कितने का सैंडल?
ये अस्सी रुपये का है, 99 में सेल करना है।
ठीक है।
इसी तरीका से ये छोटे बच्चों का है, ये पचहत्तर का है, 99 में आपको सेल कर देना है।
अच्छा, मैं ये पूछना चाहूँगा कि अभी जो आपने कुछ प्रोडक्ट को साइड किया जो अभी आप नहीं बिकेगा यहाँ पे, जो बोलते हैं नाइन नाइन्टी नाइन वाला, तो अभी आपके पास कौन कौन से रेंज के प्रोडक्ट रहेंगे?
अभी जैसे देखिए ये हमने अलग नहीं किया, इसको हम अपने दिमाग में रख के ही चल रहे हैं, लेकिन हमारा जो फ्रेंचाइजी जो भी अभी तक हमारे साथ जुड़े हैं, चूँकि हम लोग माल तो डिलीवर देख रहे होंगे कि आप हमारे पास कपड़ा वगैरह में भी बहुत सारा रेंज आया हुआ है, तो हो क्या रहा था कि जब हम अपने कस्टमर को दे रहे थे तो वो उनका स्टोर उलझ रहा था।
जी। हम्म। अच्छा।
जैसे उनके पास 99 का भी माल जा रहा था, 149 का भी जा रहा था, 199 का भी जा रहा था और 499 तक जा रहा था।
हम्म।
तो कस्टमर को रेट बताने में उनको दिक्कत हो रहा था और लोग मतलब 99 के हिसाब से लोग तो जल्दी आ रहे हैं कि यहाँ जो भी जाएंगे वो 99 का ही माल मिलेगा। तो जैसा हमारे जो भी फ्रेंचाइजी थे उन लोगों का सजेशन था ये कि अभी जो है वो हम लोग 99 ही लेकर के चले, इसी में जो है एक दो तरह का कैटेगरियाँ रखिए कि 199 तक का रखिए।
हम्म। अच्छा।
तो हम लोगों ने उसके उस पर देखा कि सही बात है, अगर हमारा फ्रेंचाइजी खुश रहेगा तभी तो हम कुछ कर सकते हैं।
जी।
इसके लिए अभी हम लोग कर ये कर दिए कि 49, 99, 149, 199, जिसमें 80 प्रतिशत जो माल है वो हमारे पास भी आपको 99 का ही मिलेगा, बाकी 20 प्रतिशत में ये सारा चीज़ भरा हुआ है।
अच्छा।
बाकी मार्केट का जैसा जैसा डिमांड आएगा उस तरीका से हम लोग बदलेंगे।
अच्छा अच्छा। तो गाइस मार्केट की प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला प्रोडक्ट अगर है तो मार्केट में आप आराम से चल जाइएगा, प्रोडक्ट आपका आराम से बिक जाएगा, क्योंकि प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोडक्ट, क्योंकि कस्टमर सिग्नल देता है, उस सिग्नल को पकड़ना है, उस सिग्नल पे काम करना है, उस प्रोडक्ट के क्वालिटी में इंप्रूव करना है, उस रेट में इंप्रूव करना है। अगर पब्लिक की प्रॉब्लम अगर आप सॉल्व कर देंगे तो पैसा इतना आएगा जितना आप सोच नहीं पाएंगे। तो गाइस इस वीडियो में हमने आपको एक अच्छा डिटेल में बताया junior mall के बारे में, पूरा डिटेल आपको बताया गया है। और अगर देखना चाहते हैं हमारा एक और पार्ट तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाइए उस वीडियो को देख सकते हैं वहां पे जाने के बाद। और यहाँ तक कि बताया गया पूरे वीडियो में जो भी आपका सजेशन होगा, जो भी कमेंट्स होगा आप दे सकते हैं हमें, और इसके अंदर हम भी कोई सुधार करने की कोशिश करेंगे या कुछ सजेशन देने की कोशिश करेंगे, उस सजेशन पे काम होगा। आगे इससे अच्छी अच्छी फ्रेंचाइजी, इससे अच्छी अच्छी कंपनी, इससे अच्छे अच्छे स्टोर, बहुत कुछ हम लाने की कोशिश कर रहे हैं लगातार, कि जिससे कि आपका स्टोर चल जाए, आपकी दुकान चल जाए, आप बेरोजगार ना रहें, आप सेल्फ एम्प्लॉयड बन जाए, या आप बिजनेसमैन बन जाए। इस तरह के हम लगातार इस तरह की कोशिश कर रहे हैं। और गाइस उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो कीजिएगा लाइक, शेयर भी करिए उन लोगों को जिन लोगों को इस तरह के बिजनेस आइडियाज़ की जरूरत है, और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। मिलेंगे अगले वीडियो में। और अगले वीडियो में मिलने से पहले एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि अभी हम फेसबुक पर भी आ गए हैं, तो हमारे पेज को भी फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पे। मिलेंगे इस अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।